देमक्रसी में बहुत माध्यम है जनता की भागेदारी के लिए सबसे बड़ा तो यह है कि जो एलेक्शन होता है यही बहुत बड़ा माध्यम होता है लेकिन अगर आप प्रसाशन में देखते हैं तो बहुत से जगे जो है जो कोई नया कानून बनता है तब भी यह देखा गय है कि सरकार जो है कानून वह डिसकसन के लिए एक parliamentary committee जो बनती है वह इनकी तरफ से इनके विचार लेती है तो एक तो वह माध्यम है जहां पर कोई भी कानून बनता है उस पर लोगों के विचार लिया जाता है दूसरा consultation का एक बहुत बड़ा process हो गया है आजकल जाहे NGOs हो जाहे और stakeholders हैं इनको भी consult किया जाता है और अगर आप local level पर देखें तो self-help groups अगर आजकल बहुत आ गई हैं जो बहुत important role play करती हैं तो कई stakeholders से इस समय consultation होता है हर process में सरकार भी करती है और सबसे बड़ा यह है कि आजकल तो social media इतना active हो गया है कि आप अपने विचार बहुत आराम से पहुंचा सकते हैं और निचित रूप से उस पर कारवाई भी होती है